एगाईज वाट्स अब वेलकम टू माई न्यू व्लोग तो गाईज अभी हम है भिवाणी हरियाना के अंदर और कल हम आए थे पापा के दोस्त जो है बचपन के दोस्त उनके मम्मी पापा की एनिवर्सरी पे तो आज हम वहाँ पे आये हुए है भिवाणी में और आज उनके गाउ में जगराते का आयोजन किया गया है तो अभी हम वही जाने लग रहे है और कल मैं व्लोग इसलिए नहीं बना पाया था क्योंकि कल मेरे को थोड़ा सा फीवर और कोल्ड सा हो रहा था तो आज मैंने व्लोग बनाया है तो कल एनिवर्सरी थी और कल सेलिब्रेट किया के काटा था तो अभी हम गाउ में जा रहे हैं उनके और गाउ का नाम है चंदेनी जो की चर्खी दादरी में पड़ता है हरियाना में और वहां पे आज रात को है बाला जी का जागरण तो अभी हम पोच गया है अब हमने हापर लंच कर लिया और यहां पर अभी हम आसी डोलने हागे है तो यहां पे देख़ए टीले वगार से चोटे मोटे तो यहां पे हम आसी घूमरे है सारे इंट्रोडक्शन चाहिए इसे, यह है डुगू, लिकने बहुत चिड़ता है, लेकिन फिर भी इसको सारे डुगू ही बोलते है, यहाँ पे डुगू हमारे चाचु यानि हमारे पापा के जो दोस्त है, उनका लड़का है, यहाँ पर अभी हम आए है, यहाँ पर पता नहीं कोई जंग्या दिखिया है, और हम भी यहाँ पर एक्स्प्लोर कर रहे हैं, क्योंकि हम यहाँ पर पहली बार आया है, तो यहाँ पर जोड है, तो यहाँ पर जारवीर गुगगा जी की माड़ी है, यह चोटी सी, यहाँ पर बीच में जंगलों से के, तो यहाँ पर देखो यह सिर टीले बगारा चोटे चोटे और रस्ते में तो काफी बड़े बड़े टीले भी दिखे थे पर यहाँ पर तो आभी कोई बड़ा टीला है नहीं इतना पर जो मैंने पहले जोड दिखाया था वो यह है और इस साइड भी एक जोड था लेकिन वो अभी सुखा हुआ है और यहाँ पर बच्चों ने देखो पीछ भी बना लिए क्रिकेट खेलने के लिए पर मंदीर में आज जगराता है तो पहले मैं आपको मंदीर दिखाता हूँ और जो अभी हम वहाँ पर घूम रहे थे वो मंदीर की बैक साइड है तो वैसे जंग है तो काफी अच्छी है काफी हर्याली है तो सबसे पहले यहाँ पर है शनी देव जी का मंदीर यह देखो यह देखो कुछ ऐसा है शनी देव जी का मंदीर और यह है हनुमान जी का मंदीर वैसे मंदीर हनुमान जी कही है तो यह देखो यहाँ पर हनुमान है और यहां पर भी हनुमान जी कही है मंदिर यह देखो यह देखो यह देखो यहां पर भी हनुमान जी कही मंदिर है और यह देखो यहां पर हनुमान जी तो मंदिर का होल है तो बस मंदिर तो हनुमान जी और शनी देव जी कही है तो गाइज अभी अंधेरा हो गया है और यहाँ पे अभी आठ बज गया है रात के और अभी डिनर हो गया है तो डिनर में था रोटी कड़ी और अलू की सबजी थी और हलवा था तो काफी टेस्टी था तो मज़ा आ गया तो अभी थोड़ी देर में यहाँ पे किर्टन शुरू मतलब जगराता शुरू होने वाला सोरी तो अभी देखते हैं की कभ शुरू होता है वैसे अभी तो कुछ लोग अभी डिनर कर रहे हैं तो जब सारे डिनर कर लेंगे उसके बाद शाहर शुरू हो जगराता शुरू हो गया तो चलो अभी अंदर चलते हैं जगराता शुरू अधाना शुरू दो चलते हो गया मैं जब जाएंगे तो क्या देश्डा है तो जो क्या दो है जब आएंगे गाइस गुड़ मॉर्निंग और अभी सुबे के यहाँ पर 935 हो गया और रात को दो बज़े जागरन खतम हुआ था और हम आतीस हो गए थे और फोन की बैटरी भुच कम थी तो फिर मैं ने इसको चार्जिंग पर लगा दिया था तो मैं कुछ लोग बना नहीं पाया कि हम घर पे आ गए ऐसा ऐसा तो अभी हम रात को यहाँ पर आके सो गए थे घर पे तो अभी हम नहते हैं तयार होते हैं और वहाँ पर चलते हैं दुबारा मंदीर में क्योंकि वहाँ पर है हवन और भंडारा तो अभी चलो चलते हैं बैल यहाँ पर मैंने हुड़ी पहननी है और यह हुड़ी मेरे को बुआ ने भेजी है हमारी बुआ ने अमेरिका से और अर्नम ने यहाँ पर कुर्ता पजामा पहनना है अभी हवन शुरू हो गया है तो अभी चलो चलते हैं वहाँ पे हवन में अभी ब्रह्मा नोजिते प्रहर आर्दे वाइबादे मनमंतरे अस्टाफिन सली तमेकालियोगे करी ब्रत्वां परनाईजर्या पासुविर ब्रह्मा वर्चसे इना नादीन समेधाया स्वाहाँ इना नादीन, तुरो अभी प्रॉणी, शूरू उलियुट शुरू परनाईजर्या स्थिल्ट मॉणी अपरो फिरू रहताईजर्या के मैं देना ब्रत्वासुए-दोरानगों हवन हो गया है और यहां पर सारे भगवानों को बंडारे से पहले अभी भोग लगाया जा रहा है तो गाइज अभी हाँ पर बंडारा शुरू हो गया है और मैंने तो खाड़ा खा लिया तो अभी मैं आप पो दिखाता हूं गाइज खाना तो काफी टेस्टी था और खाने में थी आलू की सबजी और छोले और पेठा और बुंडी का परशाद था और पूरी अभी मम्मी बैठी है तो गाइज अभी हम यहाँ पर करनाल जाने के लिए बिलकुल तयार है तो गाइज मैं आपको चाचू से मिलवाने ही भूल गया तो यह है चाच्चू जाने से पहले चाच्चू हमें गन्ने का जूस पिला रहे हैं अब हम यहाँ से चल दिया है और अभी दो पहर के तीन बच गया है तो अभी बस हम चल दिया है अभी हम घर पहुच गए है और यहाँ पे अभी रात के आठ बच गए है तो गाइज अभी हमने टिनर कर लिया है और बस गाइज मैं इस व्लोग को एंड करता हूँ और पता नहीं मेरी आवास को क्या हो गया है तो बस गाइज इस व्लोग को करता हूँ मैं एंड मिलते आप से जल्दी नेक्स्ट व्लोग में तब तक के लिए गुड़ बाई थैंक्स फोर वोचिंग हमारे चैन को सस्क्राइब कर दो इस वीडियो को लाइक कर दो बाई प्यूँ